हेलो एवरीवन, स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग एडुटेरिया का प्रैक्टिस सेट नंबर 11 देखेंगे। इससे पहले 10 प्रैक्टिस सेट का सॉल्यूशन हम लोग देख चुके हैं। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि आप लोग को किसी भी वीडियो का नोटिफिकेशन जल्दी मिले। तो चलिए शुरू करते हैं आज के प्रश्न से। पहला प्रश्न है कि संविधान निर्माण से संबंधित सदन समिति के अध्यक्ष निम्न में निम्नलिखित में से कौन थे? तो सदन समिति सदन समिति के अध्यक्ष थे पटाभी सीतारमैया, पटाभी सीतारमैया। चलिए कुछ और समिति और उनके अध्यक्ष देख लेते हैं। जैसे कार्य संचालन समिति था तो कार्य संचालन समिति के अध्यक्ष थे के एम मुंशी। संचालन समिति तो इसके अध्यक्ष थे राजेंद्र प्रसाद। संघ समिति, जहाँ भी संघ समिति आएगा उसके आपके अध्यक्ष हो जाएंगे जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू। तदर्थ समिति, इसके अध्यक्ष थे राजेंद्र प्रसाद। अगला प्रश्न है कि व्यापार वाणिज्य की स्वतंत्रता, व्या-, व्यापार वाणिज्य की स्वतंत्रता किस देश के संविधान से भारतीय संविधान में शामिल किया गया है? तो व्यापार वाणिज्य की स्वतंत्रता यह ऑस्ट्रेलिया देश से लिया गया है, ऑस्ट्रेलिया देश से लिया गया है। ऑस्ट्रेलिया देश से समवर्ती सूची लिया गया है, संसद के दोनों सदनों का संयुक्त बैठक लिया गया है और व्यापार वाणिज्य स्वतंत्रता को भी ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ही लिया गया है। अगला प्रश्न है कि किस वर्ष उड़ीसा का नाम बदलकर उड़ीसा कर दिया गया? तो उड़ीसा का नाम बदलकर ओडिशा कब कर दिया गया? तो यह कर दिया गया 2011 ईस्वी में। तो चलिए कुछ और जान लेते हैं। जैसे पहले संयुक्त प्रांत था, संयुक्त प्रांत का नाम बदलकर उत्तर प्रदेश 1950 ईस्वी में कर दिया गया। पहले कोचिन, कोचिन को अभी वर्तमान में केरल कहा जाता है, यह 1956 में कर दिया गया। मद्रास, मद्रास पहले नाम था, अब तमिलनाडु हो गया, उन्नीस सौ उनहत्तर में कर दिया गया। मैसूर पहले नाम था, अब कर्नाटक है, 1973 में कर दिया गया। उत्तरांचल, पहले उत्तराखंड को उत्तरांचल कहते थे, जो 2007 में उत्तराखंड बना। पांडिचेरी था, वर्तमान में पुडुचेरी है, यह 2006 में बना। और उड़ीसा को ओडिशा कर दिया गया 2011 में। अगला प्रश्न है कि भारत के महान्यायवादी के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है, यानी सही है? तो इसकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, सही है। या भारत का सर्वोच्च विधि अधिकारी होता है, सही है। इसे भारत के सभी न्यायालयों में सुनवाई का अधिकार प्राप्त है, तो इनमें से सभी है, सही है। और महान्यायवादी आर्टिकल 76 के तहत हो, 76 में महान्यायवादी के बारे में चर्चा है और यह भारत के सर्वोच्च विधि अधिकारी होते हैं, यानी कह सकते हैं कि ये भारत के सबसे बड़े वकील होते हैं।
अगला प्रश्न है कि नियंत्रण एवं महालेखक परीक्षक द्वारा प्रस्तुत किए गए वार्षिक प्रतिवेदनों की जांच कौन करता है? तो यह करता है लोक लेखा समिति। और लोक लेखा समिति में टोटल 22 सदस्य होते हैं, जिसमें से 15 लोकसभा से और 7 राज्यसभा से होते हैं। उसके बाद इसके अध्यक्ष लोकसभा के विपक्षी दल के नेता बनते हैं। अब आ गया प्राकलन समिति, तो इसमें 30 सदस्य होते हैं, 30 के 30 लोकसभा से होते हैं। और लोक लेखा समिति को, प्राकलन समिति को लोक लेखा समिति का जुड़वा बहन कहा जाता है, जुड़वा बहन कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि किसी राज्य में मुख्यमंत्री सहित मंत्रियों की न्यूनतम संख्या कितनी हो सकती है? तो यह 12 हो सकता है। किसी भी राज्य में मुख्यमंत्री सहित मंत्रियों की न्यूनतम संख्या 12 हो सकती है। इक्यानवा संविधान संशोधन, इक्यानवा संविधान संशोधन अधिनियम 2003 में तीन में यह एक उपबंध बना दिया गया कि मंत्रिपरिषद में मुख्यमंत्री सहित मंत्रियों की कुल संख्या विधानसभा के सदस्यों की कुल संख्या का 15% से अधिक नहीं हो सकता है, तो न्यूनतम 12 होगा। ठीक है, अगला प्रश्न है कि अंतर्राज्यीय नदी जल विवाद का उल्लेख किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो अंतर्राज्यीय नदी जल विवाद का जो उल्लेख है यह अनुच्छेद दो सौ बासठ में इसका उल्लेख किया गया है। अगला प्रश्न है कि निगम कर तथा सीमा कर किस सूची के अंतर्गत आते हैं? तो निगम कर और सीमा कर यह संघ सूची के अंतर्गत आते हैं। और संघ सूची के संघ सूची के अंतर्गत ऐसे विषय को रखा जाता है जिन पर संसद विधि बनाकर विधि बनाकर लगा सकती है। ठीक है, जैसे सीमा शुल्क हो गया, उत्पाद शुल्क हो गया, निगम निगम शुल्क हो गया। समवर्ती सूची पर केंद्र और राज्य दोनों नियम बना सकते हैं और राज्य सूची पर केवल राज्य बना सकते हैं। ठीक है, वर्तमान में संघ सूची में 100 विषय हैं, समवर्ती सूची में बावन और राज्य सूची में इकसठ विषय हैं। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय वित्त आयोग के अध्यक्ष सहित सदस्यों की कुल संख्या कितनी होती है? तो केंद्रीय वित्त आयोग में अध्यक्ष सहित सदस्यों की जो कुल संख्या होती है वह पाँच होती है। और वित्त आयोग एक संवैधानिक संस्था है, इसका उल्लेख संविधान के आर्टिकल बीसों द्वारा ली जाने वाली शपथ का उल्लेख किस अनुसूची में किया गया है? उच्च न्यायालयों के न्यायाधीश द्वारा ली जाने वाली शपथ का उल्लेख किस अनुसूची में किया गया है? तो यह तीसरी अनुसूची में किया गया है। तीसरी अनुसूची में भारत के विभिन्न मंत्रियों, पदाधिकारियों तथा न्यायाधीशों द्वारा ली जाने वाली शपथ का उल्लेख किया गया है। दूसरी अनुसूची में वेतन भत्ता और पेंशन का उल्लेख किया गया है। और चौथी अनुसूची में राज्यसभा में सीटों का बंटवारा का बंटवारा का उल्लेख किया गया है। और पांचवी अनुसूची में एस सी एस टी के बारे में बताया गया है। अगला प्रश्न है कि पूर्वी हिमालय क्षेत्र के लाल पांडा संरक्षण हेतु लाल पांडा परियोजना को कब लागू किया गया? तो लाल पांडा परियोजना को उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी में लागू किया गया। तो चलिए कुछ और परियोजना के बारे में जान लेते हैं। जैसे लाल पांडा परियोजना उन्नीस सौ छियानवे में आया था, उसी तरह प्रोजेक्ट टाइगर उन्नीस सौ तिहत्तर में आया, प्रोजेक्ट एलिफेंट उन्नीस सौ बिरानवे में आया, प्रोजेक्ट हंगुल आया उन्नीस सौ सत्तर में, प्रोजेक्ट हंगुल, प्रोजेक्ट मगरमच्छ आया उन्नीस सौ पचहत्तर में, मगरमच्छ उन्नीस सौ पचहत्तर में, हिम तेंदुआ आया दो हज़ार नौ में। ठीक है, तो ये सब याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन द्वितीयक प्रदूषण के उदाहरण है? द्वितीयक प्रदूषण के उदाहरण उदाहरण इनमें से कौन हो जाएगा? तो ऑप्शन है carbon dioxide, carbon monoxide, ozone, इनमें से सभी। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ओजोन। ओजोन जो है यह सेकेंड प्रदूषण, द्वितीयक प्रदूषण के उदाहरण है, जबकि कार्बन मोनोऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड यह आपका प्राथमिक प्रदूषण के उदाहरण है। चलिए अगला प्रश्न है कि अप्पिको अप्पिको आंदोलन का संबंध किस राज्य से है? तो अप्पिको आंदोलन का संबंध कर्नाटक राज्य से है और यह आंदोलन उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में चलाया गया था। इसके प्रणेता यानी हीरो पांडुरंग पांडुरंग हेंगरे हो हेंगरे को माना जाता है, पांडुरंग हेंगरे को माना जाता है। अगला प्रश्न है कि पारिस्थितिकी पिरामिड कितने प्रकार के होते हैं? तो पारिस्थितिकी पिरामिड तीन प्रकार के होते हैं। पारिस्थितिकी पिरामिड तीन प्रकार का, कौन कौन? तो एक संख्या पिरामिड होता है, एक जैवभार पिरामिड होता है, एक ऊर्जा पिरामिड होता है। अगला प्रश्न है कि I S F R report 2021 के अनुसार भारत में कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का वृक्षावरण कितना क्षेत्र है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पंचानवे हज़ार सात सौ अड़तालीस वर्ग किलोमीटर और वृक्षावरण कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का चौबीस दशमलव छः दो प्रतिशत है, चौबीस दशमलव छः दो प्रतिशत है। अगला प्रश्न है कि ड्रोन के माध्यम से दवाइयाँ पहुँचाने के लिए भारत का पहला ड्रोन स्टेशन किस राज्य में स्थापित किया गया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मेघालय राज्य में। और इसका उद्देश्य क्या है कि राज्य के विभिन्न हिस्सों में ड्रोन के माध्यम से दवाओं का दवाओं की आपूर्ति करना। अगला प्रश्न है कि पैदल चलने के अधिकार को लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? तो पैदल चलने के लिए तो पंजाब सरकार द्वारा 2023 मई में पैदल चलने के अधिकार को लागू किया गया था। इसका सही उत्तर हो जाएगा पंजाब। और द टाइम्स ऑफ इंडिया के अनुसार पैदल चलने वालों और साइकिल चालकों की मौतों में लगातार वृद्धि देखने को मिली है, इसलिए पंजाब सरकार ने यह अधिकार लागू किया है। अगला प्रश्न है कि किंग चार्ल्स तृतीय की ताजपोशी में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? तो किंग चार्ल्स तृतीय की ताजपोशी में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? तो ये किए थे जन जगदीप धनखड़। और जगदीप धनखड़ कौन है? तो ये भारत के उपराष्ट्रपति हैं। संविधान के किस अनुच्छेद के प्रावधानों का प्रयोग करके राहुल गांधी को लोकसभा से अयोग्य ठहराया गया था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अनुच्छेद 102 के ए के ई के तहत। और चलिए इसके बारे में जान लेते हैं क्या है। तो लोकसभा अध्यक्ष ने राहुल गांधी के मामले में संविधान के अनुच्छेद 102 एक के ई के तहत के तहत अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा आठ के तीन के तहत राहुल गांधी को अयोग्य घोषित किया गया था। अगला प्रश्न है कि भारत ने अपना कैंपस स्थापित करने वाला, भारत में अपना कैंपस स्थापित करने वाला पहला विदेशी विश्वविद्यालय कौन होगा? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा डीकन विश्वविद्यालय। और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री एंथनी एल्बनीज एल्बनीज ने मार्च 2023 में भारत की यात्रा पर आए थे और उन्होंने ऐलान किया कि जिलोंग का डीकन यूनिवर्सिटी भारत में अपनी पहली शाखा खोलने वाला विदेशी विश्वविद्यालय होगा। इस कैंपस की स्थापना गुजरात के लिफ्ट सिटी यानी गांधीनगर में होगा। और डीकन यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाले छात्रों में भारतीयों का हिस्सा सत्ताईस प्रतिशत है, यानी भारत के विद्यार्थी वहाँ पर सत्ताईस प्रतिशत पढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि केंद्र सरकार ने स्कूल की पहली कक्षा में बच्चों के एडमिशन के लिए न्यूनतम उम्र कितनी तय करने का निर्देश राज्यों को दिया है? यानी केंद्र सरकार ने स्कूल की पहली कक्षा में बच्चों के एडमिशन के लिए न्यूनतम उम्र कितना बताया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा छः वर्ष, यानी छः वर्ष होना चाहिए। पहला कक्षा में अगर बच्चा का एडमिशन करा रहा है तो छः वर्ष होना चाहिए। अगला प्रश्न है कि चुनाव आयोग ने रिमोट वोटिंग मशीन का प्रोटोटाइप तैयार करवाया है, इसके जरिए किन लोगों को वोटिंग का अवसर देने की योजना बनाया जा रहा है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अन्य राज्यों में प्रवास करने वाले वोटर। यानी मान लीजिए कि कोई वोटर जो है अभी बिहार में एग्जाम, जैसे मान लीजिए बिहार में वोटिंग होने वाला है बिहार में, और बहुत सारे ऐसे जो लोग होते हैं जो वोटर होते हैं वो दूसरे राज्यों में काम कर रहे होते हैं, तो वहाँ से इनको इसी के जरिए रिमोट वोटिंग मशीन के जरिए उनको क्या होगा, वोट डलवाया जाएगा। अगला प्रश्न है कि ट्विटर के नए सीईओ कौन बने हैं? सीईओ सीईओ कौन बने हैं ट्विटर के? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा Linda Yaccarino. Linda Yaccarino Twitter के नए सीईओ बने हैं और यह इटालियन अमेरिकन मूल की महिला है, ठीक है, जिनको chief technology officer sorry chief executive officer बनाया गया है, जबकि ट्विटर के चेयरमैन तथा CTO chief technology officer Elon Musk हैं। अगला प्रश्न है कि हाल ही में चर्चा में रहा कालेसर नेशनल पार्क किस राज्य में है? तो कालेसर नेशनल पार्क यह हरियाणा राज्य में स्थित है और इस पार्क में 110 साल बाद राष्ट्रीय पशु टाइगर को देखा गया है और कालेसर नेशनल पार्क की स्थापना 2003 में हुई थी और यहाँ बिल्ली की प्रजाति में तेंदुआ पाया जाता है। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय बजट 2023-24 के अनुसार सूची एक को सूची दो से मिलान करना है, तो एक तरफ सूची एक है, दूसरा तरफ सूची दो है।
तो चलिए शुरू करते हैं। एक तरफ है राजकोषीय घाटा, तो राजकोषीय घाटा है, अब सामने जो दिया हुआ है वह सही है। राजस्व घाटा ये भी आपका सही है, प्रभावी घाटा सही है और प्राथमिक घाटा ये भी सही है, यानी ऑप्शन नंबर इसका एक दो तीन चार सभी सही है। देख लीजिए दोस्तों, राजकोषीय घाटा सत्रह लाख सत्रह लाख छियासी हजार आठ सौ सोलह करोड़ रुपया है। वैसे ही आपका राजस्व घाटा आठ लाख उनहत्तर हजार आठ सौ पचपन करोड़ है। तो इसको देख लीजिए, एक बार याद करिए, ठीक है। प्रश्न है कि अमृतकाल भारत एट द रेट हंड्रेड तक की यात्रा के दौरान निम्न में से कौन से चार मौके रूपांतरित हो सकते हैं? तो कौन कौन हो सकते हैं? तो एक तो हरित विकास हो सकता है, एक महिलाओं के आर्थिक सशक्तिकरण हो सकता है, एक आपका पीएम विश्वकर्मा कौशल सम्मान हो सकता है, एक पर्यटन हो सकता है। तो इसका ऑप्शन नंबर एक तीन पाँच और छः हो सकता है, एक तीन पाँच और छः, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि विश्व व्यापार के सेवा आयात में वर्ष 2022-23 में भारत का स्थान कितना रहा है? सेवा आयात में, तो सेवा आयात में भारत का स्थान दसवां रहा है, दसवां सेवा आयात में, जबकि विश्व व्यापार में मांस में आठवां, मांस में आठवां, विश्व व्यापार में सेवा निर्मात में, सेवा निर्वात में आपका आयात में दसवां, निर्यात में सातवां, निर्यात में सातवां, रेलवे नेटवर्क में चौथा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है कि भारत कब तक गैर जीवाश्म ईंधनों से 50% संचयी विद्युत ऊर्जा संस्थापित क्षमता हासिल करने का लक्ष्य रखा है? तो 50% संचयी विद्युत ऊर्जा तो रखा है 2030 तक, 2030 तक। अगला प्रश्न है कि कौशल वर्धन हेतु डिजिटल तंत्र को और विस्तार करने के लिए स्किल इंडिया डिजिटल platform को शुरुआत की गई है, इसका लक्ष्य क्या रखा गया है? तो इसका लक्ष्य रखा गया है कि मांग आधारित औपचारिक कौशल वर्धन सक्षम करना, एमएसएमई सहित नियोक्ताओं के साथ जोड़ना और उद्यमिता योजनाओं की सुलभता सुगम करना, इनमें से सभी। तो इसका लक्ष्य है इनमें से सभी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस भारतीय कंपनी को नया ट्रांसपोर्ट विमान सी दो सौ पंचानवे को बनाने की जिम्मेदारी मिली है? तो यह मिला है टाटा कंपनी को, टाटा कंपनी को। अगला प्रश्न है कि हिमालय क्षेत्र के अभियान के लिए किस संस्था ने यूएवी अनमेन्ड एरियल व्हीकल विकसित किया है जो चीन और पाकिस्तान के हिमालय बॉर्डर में सामान ले जाने वाले की मदद करेगा? तो यह बनाया है किसने? तो डीआरडीओ ने।
अगला प्रश्न है कि हाल ही में पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री प्रकाश सिंह बादल का निधन हो गया है, इन्हें पद्म विभूषण से किस वर्ष सम्मानित किया गया था? तो इनको पद्म विभूषण 2015 से सम्मानित किया गया था और यह शिरोमणि अकाली दल के नेता थे। और प्रकाश सिंह बादल पंजाब के 5 बार मुख्यमंत्री रह चुके थे। अगला प्रश्न है कि ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम इंडेक्स 2023 में भारत का स्थान, तो ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम, तो इसमें इसका सही उत्तर हो जाएगा 21। और इस सूचकांक को स्टार्टअप ब्लिंक के द्वारा जारी किया जाता है। स्टार्टअप ब्लिंक, स्टार्टअप ब्लिंक के द्वारा इसको जारी किया जाता है। इसमें प्रथम स्थान जो है वह आपका अमेरिका का है। और 2000 भारत में भाई, भारत का जो 2022 में भारत का स्थान था 19 था, भारत 22 में 19 था, अभी 23 में 21 हो गया है। अगला प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस यह 21 फरवरी को मनाया जाता है। अगला प्रश्न है कि आईफा अवार्ड्स 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? तो आईफा अवार्ड्स 2023 का आयोजन अबू धाबी में किया गया, अबू धाबी, जिसमें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता ऋतिक रोशन को, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री आलिया भट्ट, सर्वश्रेष्ठ निर्देशक यानी डायरेक्टर आर माधवन और सर्वश्रेष्ठ फिल्म दृश्यम टू का, दृश्यम टू को दिया गया। अगला प्रश्न है कि पचासवां जी शिखर, जी सेवन शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो जी सात शिखर सम्मेलन पचासवां जो होगा ना, यह 2024 में इटली में होगा। और उनचासवां जी सेवन दो हज़ार तेईस में यह जापान के हिरोशिमा शहर में किया गया। और जी सेवन में कुल सात देश है, कौन कौन? तो कनाडा है, फ्रांस है, Germany, Italy, Japan, Britain, USA. और जी सेवन की स्थापना 1975 में हुई थी। अगला प्रश्न है कि तेईसवां राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो तेईसवां राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन यह 2026 में ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया में किया जाएगा, ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया में किया जाएगा। और पहला राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन 1930 ईस्वी में कनाडा के हैमिल्टन में हुआ था, कनाडा के हैमिल्टन में हुआ था। अगला प्रश्न है कि नमस्ते योजना किस मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया है? नमस्ते योजना किस मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया है? तो यह किया गया कि शहरी न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय और आवास एवं शहरी मामले के मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया है। इसका उद्देश्य है कि सीवर और सेप्टिक टैंक की सफाई के लिए मशीनीकृत स्वच्छ परिवेश विकसित किया जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार द्वारा प्रत्येक परिवार का डाटाबेस तैयार करने तथा सरकारी योजनाओं का लाभ दिलाने के लिए फैमिली आईडी पोर्टल लॉन्च किया है? तो फैमिली आईडी पोर्टल यह उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। अगला प्रश्न है कि प्रसिद्ध पुस्तक कलेक्टिव स्पिरिट कॉन्क्रीट एक्शन के लेखक कौन है? कलेक्टिव स्पिरिट कॉन्क्रीट एक्शन के लेखक कौन है? तो इसके सही उत्तर हो जाएगा इसका शशि शेखर वेमपति, शशि शेखर वेमपति। अगला प्रश्न है कि छोटे पैमाने के उद्योगों के विकास के लिए सुझाव हेतु किस समिति का गठन किया गया है? तो छोटे पैमाने के उद्योगों के विकास के लिए सुझाव हेतु किस समिति का गठन किया गया? तो यह किया गया था आबिद हुसैन समिति का गठन किया गया था। तो चलिए कुछ और जैसे समिति आई थी उसके बारे में जान लेते हैं। जैसे गोईपुरिया समिति, तो गोईपुरिया समिति आई थी वह बैंक सेवा सुधार हेतु। कोठारी समिति आई थी वह शैक्षिक शैक्षिक सुधार हेतु। नरसिंहन समिति आई थी वह बैंकिंग सुधार हेतु। सरकारी आयोग केंद्र राज्य संबंध के लिए आया था। स्वामीनाथन जनसंख्या नीति के लिए आया था और आबिद हुसैन समिति यह लघु उद्योग के लिए आया था। अगला प्रश्न है कि 2011 के जनगणना के अनुसार भारत का दशकीय वृद्धि दर कितना है? तो 2011 के जनगणना के अनुसार भारत का दशकीय वृद्धि दर सत्रह दशमलव सात दो है प्रतिशत में, जबकि जनसंख्या घनत्व तीन सौ बिरासी प्रति वर्ग किलोमीटर स्क्वायर पर भारत का जनसंख्या घनत्व है। अगला प्रश्न है कि जब किसी काम में जरूरत से ज़्यादा व्यक्ति शामिल हो जाते हैं तो इसे किस बेरोजगारी के नाम से जाना जाता है? तो किसी भी काम में जरूरत से ज़्यादा व्यक्ति शामिल हो जाएगा उसको प्रच्छन्न बेरोजगारी कहा जाता है, प्रच्छन्न बेरोजगारी कहा जाता है। और प्रच्छन्न बेरोजगारी कृषि क्षेत्रों में अधिक देखने को मिलता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि अटल पेंशन योजना के अंतर्गत कितने किस उम्र तक के व्यक्ति को शामिल किया जाता है? तो अटल पेंशन में 18 से 40 वर्ष के व्यक्तियों को शामिल किया जाता है, जबकि प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा में 18 से 50 वर्ष के व्यक्तियों को और प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना में 18 से 70 वर्ष के व्यक्तियों को शामिल किया जाता है। अगला प्रश्न है कि एशिया का पहला निर्यात संस्करण क्षेत्र यानी एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन्स कहाँ स्थापित किया गया था? तो यह किया गया था कांडला गुजरात में। और एशिया का पहला निर्यात संस्करण क्षेत्र उन्नीस सौ पैंसठ में, उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में ही कांडला गुजरात में स्थापित किया गया था। अगला प्रश्न है कि प्रश्नों प्रश्न उपनिषद किस वेद का उपनिषद है? प्रश्न उपनिषद, तो प्रश्न उपनिषद जो है ना यह अथर्ववेद का है। जैसे मुंडको उपनिषद हो जाएगा, मांडव्य उपनिषद हो जाएगा और प्रश्न उपनिषद, ये सभी अथर्ववेद का उपनिषद है। अगला प्रश्न है कि चंड कौशिक पुस्तक के लेखक कौन है? तो चंड कौशिक पुस्तक के लेखक, इसका सही उत्तर हो जाएगा क्षेमेश्वर। क्षेमेश्वर जो है ना यह चंड कौशिक पुस्तक के लेखक है, जबकि शिशुपाल वध पुस्तक के लेखक माधव कवि माघ है। किरातार्जुनीयम के लेखक भारवी भारवी है। उत्तर रामचरित के लेखक भवभूति है। सूर्य सिद्धांत के है आर्यभट्ट और विक्रांत कौरव के है हस्तीमल, जबकि रघुवंशम के लेखक हैं कालिदास। अगला प्रश्न है कि वह प्रथा जिसके तहत किसान स्वयं भूमि का मालिक होता था या होता है और व्यापार को भू राजस्व के भुगतान के लिए जिम्मेदार माना जाता है, क्या कहलाता है? तो इसको कहते हैं रैयतवारी प्रथा। और रैयतवारी प्रथा की शुरुआत थॉमस मुनरो के द्वारा भारत में किया गया था, थॉमस मुनरो। और यह कब किया गया था? 1820 ईस्वी में इसका स्थापना किया गया था। और यह प्रथा मद्रास, बम्बई और असम में लागू हुई थी और इसके तहत किसानों को मालिकाना हक प्रदान किया गया था। अगला प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा किस दिन को पूर्ण स्वराज दिवस घोषित किया गया था? तो यह किया गया था 26 जनवरी 1930 ईस्वी को। और रावी नदी के तट पर राष्ट्रीय ध्वज को फहराया गया था और 26 जनवरी 1930 को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा पूर्ण स्वराज दिवस मनाने की घोषणा भी की गई थी। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसकी सहायता से हैदर अली ने 1755 ईस्वी में डिंडीगुल में एक शस्त्रागार की स्थापना की थी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा फ्रेंच की सहायता से। और 1761 ईस्वी में 1761 में हैदर अली मैसूर का शासक बना और हैदर अली के ही नेतृत्व में प्रथम और द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ। और हैदर अली ने फ्रेंच विशेषज्ञों की मदद से डिंडीगुल में आधुनिक शस्त्रागार की स्थापना कराई थी। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित घटनाओं पर विचार करना है। एक तरफ क्रिप्स मिशन, अगस्त प्रस्ताव, नेहरू रिपोर्ट, वेवेल योजना। तो नेहरू रिपोर्ट सबसे पहले हो जाएगा 1928 में नेहरू रिपोर्ट आया था, अगस्त प्रस्ताव 1940 आया था, वेवेल आया था उन्नीस सौ छियालीस, उन्नीस सौ पैंतालीस और नेहरू क्रिप्स मिशन आया था 1942। तो ऐसे जोड़िएगा तो ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा 3 2 1 4। अगला प्रश्न है किसने कांग्रेस के बारे में कहा था कि वे साम्राज्यवाद से भी लड़ते हैं, से लड़ते भी थे और सहयोग भी करते थे? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा रजनीपाम दत्त। कि कौन सा मध्यकालीन भारतीय साम्राज्य व्यापक स्तर पर स्थानीय स्वशासन के लिए प्रसिद्ध था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा चोल वंश। और चोल वंश का संस्थापक विजयालय था और इस वंश की राजधानी तंजौर थी, तंजौर। और राजेंद्र प्रथम के शासनकाल में यह वंश अपने चरमोत्कर्ष पर था और सोल चोल साम्राज्य स्थानीय स्वशासन के लिए प्रसिद्ध था और नौ सैनिक के लिए। अगला प्रश्न है कि पिट्रा ड्यूरा संबंधित है, पिट्रा ड्यूरा किससे संबंधित है? तो यह है दीवारों में अर्थ कीमती पत्थर जड़कर फूलों की नक्काशी करने से, पिट्रा ड्यूरा। अगला प्रश्न है कि महावीर ने अपने शिष्यों को कितने गणधरों में विभाजित किया था? तो महावीर ने अपने शिष्यों को कितने गणधरों में विभाजित किया था? तो यह 11 गणधरों में विभाजित किए थे। और महावीर का जन्म 540 बीस ईसा पूर्व में, मृत्यु चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व ईसा पूर्व में। महावीर के बचपन का नाम वर्धमान, इनके प्रथम अनुयायी जामिल यानी कि अपने दामाद थे और यह जैन धर्म के चौबीसवें और अंतिम तीर्थंकर हुए। अगला प्रश्न है कि महाजनपद एवं उनकी राजधानी से कौन सुमेलित सही नहीं है? तो सही नहीं है तो महाजनपद है, एक तरफ राजधानी है जैसे अस्मक है, अस्मक की राजधानी पोटली, अस्मक की राजधानी पोटली, ठीक है। मत्स्य का विराटनगर, मल्ल का कुशावती, जबकि चेदी का उज्जैन दिया हुआ गलत है, चेदी का शक्तिमती था।
तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किसने हजार खंभा महल का निर्माण करवाया था? तो हजार खंभा महल का निर्माण अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा करवाया गया था। और अलाउद्दीन खिलजी ने सीढ़ी के सीढ़ी का किला, अलाई दरवाजा, हजार खंभा महल का निर्माण करवाया था और इसके द्वारा ही मूल्य नियंत्रण प्रणाली की शुरुआत की गई और इसने सिकंदर सानी की सेना उपाधि धारण की थी। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सही सुमेलित नहीं है? सही सुमेलित नहीं है तो धर्मट का युद्ध अप्रैल सोलह सौ अंठानवे, सोलह सौ अंठावन ईस्वी में हुआ था, जिसमें औरंगजेब की जीत हुई थी। सामूगढ़ का युद्ध मई सोलह सौ अंठावन में हुआ था और इसमें भी औरंगजेब जीता। और देवराई का युद्ध मार्च सोलह सौ उनसठ ईस्वी में, इसमें भी औरंगजेब की जीत हुई। यानी ये तीनों युद्ध औरंगजेब के द्वारा ही लड़ा गया था, तो इसलिए ऑप्शन नंबर डी इसमें हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि एज ऑफ कंसेंट एक्ट किस गवर्नर जनरल के शासनकाल में पारित हुआ था? Age of consent consent act, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी लैंसडाउन के शासनकाल में। अगला प्रश्न है कि मुस्लिम लीग द्वारा पाकिस्तान की मांग कब की गई थी? तो मुस्लिम लीग के द्वारा पाकिस्तान की मांग 23 मार्च 1940 ईस्वी को किया गया था और मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 ईस्वी में हुआ था ढाका में आगा खां और सलीमुल्लाह खां के द्वारा। अगला प्रश्न है कि भारतीय घरेलू विद्युत आपूर्ति आपूर्ति में लाल विद्युतमय तार रेड लाइट वायर और काले उदासीन तार के बीच विभवांतर कितना होता है? तो भारत में अभी 220 वोल्ट चलता है। अगला प्रश्न है कि दिए गए पदार्थों के पीएच का पीएच मान सही क्रम में कौन है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, नींबू का रस 2.4 होता है, कॉफी तो कॉफी का 5 होता है, रक्त का 7.4 होता है, मिल्क ऑफ मैग्नेशिया का 10.5 होता है। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि यदि मानव रुधिर की लाल रुधिर कणिकाओं यानी आरबीसी को पृथक किया जाता है और उन्हें समान लवण के घोल में तनुकृत किया जाता है तो क्या होता है? तो होता है कि आरबीसी के व्यास में कोई परिवर्तन नहीं होता है। अगला प्रश्न है कि यकृत द्वारा स्रावित पित्त के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो यकृत द्वारा स्रावित पित्त के संबंध में तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पित्त के लिपिडों के पाचन के लिए एंजाइम्स होते हैं, यही कथन आपका सही नहीं है। बाद बाकी ऑप्शन नंबर बी, सी और डी सही है। अगला प्रश्न है कि नई कोशिका का निर्माण होता है, तो नई कोशिका का निर्माण कहाँ होता है? तो यह होता है पूर्व स्थिति कोशिकाओं से। अगला प्रश्न है कि ऑक्सीटोसिन हार्मोन का स्राव किस ग्रंथि से होता है? तो ऑक्सीटोसिन हार्मोन का स्राव जो होता है ना किस ग्रंथि से होता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पीयूष ग्रंथि से होता है। और पीयूष ग्रंथि मस्तिष्क में पाया जाता है, जिसका जो भार होता है 0.6 ग्राम होता है।
अगला प्रश्न है कि ऑक्सटिन आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार किस कार्य पर मिला था? यानी आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार जो 1921 ईस्वी में मिला था वह किस लिए मिला था? तो प्रकाश विद्युत प्रभाव के खोज के लिए, प्रकाश विद्युत प्रभाव के खोज के लिए। और इनको नोबेल पुरस्कार 1921 में मिला। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन यूकैरियोटिक यानी एक कोशिकीय जीव का उदाहरण नहीं है? तो इसमें से ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा जीवाणु, जबकि शैवाल, मानव और ईस्ट एक कोशिकीय जीव यूकैरियोटिक जीव का उदाहरण है। अगला प्रश्न है कि मानव मस्तिष्क में स्मरण क्षमता कहाँ स्थित होती है? तो स्मरण जो क्षमता होती है ना, यह सेरिब्रम में होता है, सेरिब्रम में। अगला प्रश्न है कि पानी की बूंदें किसकी भांति प्रतीत होती है? तो पानी पानी की बूंदें किसके, जिसका सतह उत्तल होता है लेकिन वह अवतल की भांति, अवतल लेंस की भांति कार्य करता है। इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। दिखाई उत्तल की तरफ देता है और काम अवतल लेंस की भांति काम करता है। अगला प्रश्न है कि यदि हवा का तापमान बढ़ता है तो उसकी जलवाष्प ग्रहण करने की क्षमता पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो जलवाष्प ग्रहण करने की क्षमता भी बढ़ जाएगी। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? तो कोबाल्ट विटामिन बी ट्वेल्व में पाया जाता है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसमें ऋणात्मक आवेश होता है? ऋणात्मक आवेश किसमें होता है? तो ऋणात्मक आवेश ऑप्शन नंबर एक्स, एक्स किरण, बीटा, अल्फा किरण, बीटा किरण, गामा किरण। तो जो बीटा किरण होता है ना, इसी में आपका ऋणात्मक आवेश पाया जाता है, जबकि अल्फा किरण धनावेशित होती है। अगला प्रश्न है कि क्षारक वह रासायनिक पदार्थ है जो जल में घुलकर ओ एच माइनस आयन देते हैं। अगला प्रश्न है कि स्थितिज ऊर्जा के संबंध में निम्न से कौन सा कथन असत्य यानी गलत है? स्थितिज ऊर्जा के संबंध में कौन सा कथन असत्य गलत है? तो स्थितिज ऊर्जा क्रियाशील ऊर्जा है, सही है। सॉरी, स्थितिज ऊर्जा क्रियाशील ऊर्जा है, गलत है। ये ऊंचाई के साथ स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तन नहीं होता, होता है। स्थितिज ऊर्जा संचित ऊर्जा होती है, यहाँ लिखा है नहीं होता है, तो इसमें सभी असत्य है, सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है कि शुष्क सेल का एनोड किसका बना होता है? तो शुष्क सेल का एनोड जो होता है ना, यह कार्बन का बना होता है, कार्बन का, जबकि कैथोड जस्ता का बना होता है। अगला प्रश्न है कि क्लोरीन अणुओं के बीच कैसा सहसंयोजक बंधन होता है? तो ये हो जाएगा एकल सहसंयोजक बंधन होता है, एकल सहसंयोजन बंधक होता है। अगला प्रश्न है कि साबुन के पतले झाग में चमकदार रंगों का बनना किस परिघटना का उदाहरण है? तो यह इसका सही उत्तर हो जाएगा परावर्तन और व्यतिकरण। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसे कोशिकीय ईंधन कहा जाता है? तो कोशिकीय ईंधन ग्लूकोज को कहा जाता है, ग्लूकोज को कोशिकीय ईंधन कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि लघु लघु रेडियो तरंग शॉर्ट रेडियो वेव्स की खोज किस वैज्ञानिक के द्वारा किया गया था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हेनरिक हर्ट्ज के द्वारा किया गया था।
अगला प्रश्न है कि अखिल भारतीय खादी एवं ग्राम उद्योगों बोर्ड की स्थापना किस वर्ष की गई? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में, जबकि कुटीर कुटीर उद्योग बोर्ड की स्थापना उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में हुआ था। कुटीर उद्योग बोर्ड का उन्नीस सौ अड़तालीस, केंद्रीय सिल्क का हुआ था उन्नीस सौ उनचास सिल्क उद्योग का बोर्ड का, और अखिल भारतीय हथकरघा बोर्ड का स्थापना उन्नीस सौ पचास में हुआ था, हथकरघा बोर्ड। अगला प्रश्न है कि भारत में आधुनिक ढंग से सीमेंट बनाने का पहला कारखाना कारखाना कहाँ लगाया गया था? सीमेंट बनाने का पहला कारखाना तो यह लगाया गया था मद्रास में। कब? तो 1904 ईस्वी में लगाया गया था। अगला प्रश्न है कि चाय, इलायची एवं काजू की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी कौन सी होती है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा लेटेराइट मिट्टी। अगला प्रश्न है कि जलांगी नदी किस नदी की प्रमुख सहायक नदी है? जलांगी, तो जलांगी जो है ना यह हुगली नदी का सहायक नदी है, हुगली। अगला प्रश्न है कि पश्चिमी घाट के दर्रे को उत्तर से दक्षिण की ओर सजाना है, तो पश्चिमी घाट का दर्रा जो है उत्तर से दक्षिण की ओर सजाना है, तो इसमें ऑप्शन नंबर पहले हो जाएगा थाल घाट, थाल घाट के बाद भोर घाट, भोर घाट के बाद पाल घाट और पाल घाट के बाद सेनकोटा। तो इसमें आपका कौन हो जाएगा? ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी। पहले एक आएगा भोर थाल घाट, उसके बाद भोर घाट, उसके बाद पाल घाट, उसके बाद सेनकोटा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि श्रीलंका के बाद भारत का दूसरा निकटतम पड़ोसी देश कौन सा है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा इंडोनेशिया। अगला प्रश्न है कि भू आवेष्टित देशों में कौन से देश हैं जो दोहरे भू आवेष्टित हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा उज्बेकिस्तान। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा झील केवल संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका में हो जाएगा मिशिगन झील। मिशिगन जो एक झील है केवल अमेरिका में ही पाया जाता है। अगला प्रश्न है कि उष्णकटिबंधीय मरुस्थलीय क्षेत्रों की वनस्पति को क्या कहते हैं? तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा जीरोफाइट। क्या हो जाएगा? जीरोफाइट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस चट्टान में खनिज तेल पाया जाता है? तो निम्नलिखित में से किस चट्टान में खनिज तेल पाया जाता है? इसका सही उत्तर हो जाएगा अवसादी चट्टान में। और अलग अगला प्रश्न है कि भारत डायनेमिक्स लिमिटेड का मुख्यालय कहाँ है? तो भारत डायनेमिक्स लिमिटेड का मुख्यालय जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा हैदराबाद। अगला प्रश्न है कि पादप जीवाश्मों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो पादप जीवाश्मों का अध्ययन पैलियो वनस्पति कहलाता है, पेलियो बोटेनी। अगला प्रश्न है कि इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन का मुख्यालय कहाँ है? तो इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन का जो मुख्यालय है वह लुसाने में है, लुसाने में है। और हॉकी की सर्वोच्च संस्था इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन का मुख्यालय लुसाने में है। इसकी स्थापना 1924 में की गई थी। हॉकी का पहला विश्व कप उन्नीस सौ इकहत्तर में आयोजित किया गया था, जिसका विजेता पाकिस्तान था। अगला प्रश्न है कि मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार से पहली बार किसे सम्मानित किया गया था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा विश्वनाथन आनंद को।
अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा नहीं लिखी गई है? तो हंगरी स्टोन लिखा गया है, गोरा लिखा गया, जबकि अग्निवीणा, अग्निवीणा जो है ना यह काजी नजरुल इस्लाम की पुस्तक है, जबकि रविन्द्रनाथ टैगोर चित्रांगदा लिखे हैं, गीतांजलि लिखे हैं, कागज के नाव लिखे हैं, गोरा लिखे हैं, ये सब हंगरी स्टोन लिखे हैं।